मंगलवार के दिन रामभक्त हनमान जी को पान चड़ाने का रिवाज है इस पान के साथ विशेश प्रात्ना भी की जाती है माननेता है कि मंगलवार के दिन हनमान जी को विशेश पान अर्पित करने से जीवन की हर समस्याओं का नाश होता है हनमान जी को अश्ट सिद्धी प्राप्त है यानि की हनमान को लक्षमी के आठो रूपों का आशिरवात है ऐसे में अगर आप हनमान जी को पांच चढ़ाते हैं तो आप पर लक्षमी की कृपा होती है राम भक्त हनुमान अगर खुश होंगे तो राम भी प्रसन्न होंगे शास्त्रों के अनुसार भगवान राम विश्नु के ही अफ्तार है ऐसे में आपको भगवान विश्नु का आशिरवात मिलेगा शनी ने श्री हनुमान जी को बचन दिया था कि अगर कोई भी व्यक्ति हनुमान जी की पूजा करता है तो उस पर शनी की तेड़ी द्रश्टी नहीं होगी अगर आप पर शनी की साड़े साती चल रही है या शनी कमजोर है तो मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा जरूर करें और उन्हें पान जरूर चढ़ाएं अगर मंगलवार कमजोर है तो मंगलवार के दिन पान चढ़ाने से आपका मंगल ठीक हो सकता है हनमान जी को विशेश पान चड़ाने के लिए आपको इस पान में केवल कथा, गुलकंद, सौप, खोपरे का पूरा और सुमन कत्री डलवाएं यह पान एकदम ताजा, मीठा और रजभरा होना चाहिए ध्यान रहे कि पान में चूना, तमागू और सुपारी बिलकुल न डलवाएं अगर आप भगवान को पान चड़ाते हैं तो हनमान जी आपकी सभी मनुकामना पूर्ण करेंगे और आपका जीवन खुशियों से भर जाएगा